प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने न्यू वैकेंसीज़ के बारे में बात करेंगे। रोज़ डेली हम वैकेंसीज़ के बारे में बात कर रहे हैं आपके साथ। आपको बताया था कि आरबी ग्रेड बी की वैकेंसीज़ बहुत अच्छी हैं और उसके अलावा ईसीजीसी पीओ की वैकेंसीज़ के बारे में भी हमने बताया था आपको। उसके अलावा हमने काफ़ी वैकेंसीज़ के बारे में हम हम आपको बता रहे हैं। हम आपको ये भी बता रहे हैं कौन कौन सी अपॉर्चुनिटी एक जनरल कैटेगरी के लिए हो सकती है, जो एक किसी रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी में से जिसने डिग्री ली हो किसी भी स्ट्रीम में वो अप्लाई कर सकता है। तो आज की जो वैकेंसीज है उसके रिगार्डिंग भी है। तो अगर आपको बैंकिंग में जाना है, अगर आप बैंकिंग एस्पायरेंट हो तो आपके लिए अच्छा मौका हो सकता है। उसके अलावा भी अगर आप किसी स्टेट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपको लग रहा है कि ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो प्लीज़ अप्लाई ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर ज़रूर कर दें। हमारे जो एफ़र्ट्स हैं उनको कम से कम आप दूर दूर तक पहुंचा दें, क्योंकि हम आपके हम आपके तक पहुंचने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप भी हम हम तक पहुंचने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हो, बट हम हमने उन तक पहुंचना है जिन्हों को नीड है। आपको नीड है तो आप ज़रूर देखें, अगर आपके फ्रेंड्स में किसी को नीड है तो उनको ज़रूर बता दें। ये मैं आपको प्लीज़ रिक्वेस्ट करूंगा। और शुरुआत करने से पहले चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लेना। यहाँ पर आपको स्टेट एग्ज़ाम्स के जो भी प्रिपरेशंस होती हैं उसकी पूरी तैयारी कराई जाती है। सुबह हम करंट अफेयर के सेशन आने वाले दिनों में देखोगे आप, और उसके अलावा शाम को आपको करंट अफेयर्स के अलावा आपको एमसीक्यू क्लास जो है हमारी वो भी आपको देखने को मिलेगी रात को I think nine PM को। उसके अलावा हमारा जो फ्री मैथ क्लासेस हैं वो भी आपको आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। डन। सो हमारी जो कंटिन्यू क्लासेस है फ्री मैथ की वो हम प्रॉमिस करते हैं वो कंटिन्यू रहेंगी। कुछ दिक्कत के कारण जो हमारे गिल सर हैं उनकी हेल्थ ठीक नहीं है, उनके कारण वो थोड़ा ये डिले हो गया है, पोस्टपोन हुआ है जो हमारी क्लासेस है, मगर आने वाले दिनों में हम प्रॉमिस कर रहे हैं कि हम आपको क्लासेस देंगे। तो शुरुआत करते हैं आज की वैकेंसीज़ के बारे में। बैंक ऑफ बड़ौदा में कुछ वैकेंसीज आउट हुई हैं। अगर हम बैंक ऑफ बड़ौदा की वैकेंसीज के बारे में बात कर लें तो कौन सी पोस्ट है ये मैं आपको बता देता हूँ। RECIEVABLE_MANAGER की पोस्ट है। डन, ओके। RECIEVABLE_MANAGER की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। डन, ओके। ये बात आपको ध्यान में रखना होगा। सो, इस ब्रांच RECIEVABLE_MANAGER में कौन कौन सी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी वो उनके बारे में भी बताऊंगा आपको और पूरी डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले ये जान लो इस पोस्ट के लिए आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो कब से स्टार्ट हो रहा है, आज से स्टार्ट हो रहा है, 25 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। और जो लास्ट डेट है वो आपको देखने को मिलेगी फोर्टीन अप्रैल, 14 अप्रैल। ये बात आपको ध्यान में रखना लेना है। तो किस वेबसाइट लिंक से आप अप्लाई कर पाओगे इस पोस्ट के लिए, आपको क्या करना होगा, इस लिंक पर जाना होगा W W W dot bank of Baroda dot in career dot S T M, ठीक है, उस पर जाकर आप अप्लाई कर पाओगे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं और जो हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, पोजीशन मैं आपको बता चुका हूँ ब्रांच RECIEVABLE_MANAGER, और इसकी टोटल कितनी वैकेंसीज हैं आप देख सकते हो 159 वैकेंसीज हैं। और एज क्राइटेरिया क्या रहेगा उनके बारे में बता दूं, कम से कम आपकी जो एज है 23 होनी चाहिए और मैक्सिमम 35 होनी चाहिए, ये बात आपको ध्यान में रखना होगा।
और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, आपके पास एक सिंपल डिग्री हो तो आप अप्लाई कर पाओगे। मैं पहले ही कह रहा हूँ, अगर आपके पास सिंपल डिग्री हो आप अप्लाई कर पाओगे। हाँ, उन्होंने ये बता दिया है कि आपके पास अगर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री भी है किसी भी डिसिप्लिन में या कोई डिप्लोमा भी है तब एक डिज़ायरेबल पोजीशन हो सकती है। यानी कि इनमें से क्या हम समझ सकते हैं कि जिसके पास तो एक डिग्री है नॉर्मल, है ना, बैचलर डिग्री है, वो तो अप्लाई कर ही सकेगा। अगर इसे पोस्ट डिग्री है किसके पास, है ना, तो वो उसके लिए एक एडवांटेज होगा कि उन्होंने पहले ही मेंशन कर दिया कि वो हमारे लिए पहले प्रेफरेंस दी जाएगी उनको। ओके, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो सिंपल जिसके पास डिग्री है वो मतलब चांसेस नहीं है, फुल चांसेस हैं आपके, ये मैं आपको बता दूं। वर्क एक्सपीरियंस में आपके पास कम से कम मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपका बैंकिंग फील्ड में ही होना चाहिए, एज अ आपका कलेक्शन प्रोफाइल में, है ना, इसमें होना चाहिए, या एन बी एफ सी किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में आप काम कर रहे हो, है ना, इसमें आपका जो एक्सपीरियंस है होना चाहिए। उन्होंने उन्होंने ये भी बता दिया कि इन दो सालों का जो एक्सपीरियंस है उनमें से एक साल का एक्सपीरियंस आपका कलेक्शन प्रोफाइल में हो तो अच्छा होगा। डन, ओके, शुड भी, उन्होंने मस्ट भी नहीं कहा, उन्होंने शुड भी कहा है। शुड भी का मतलब हम समझ रहे हैं, आपको बता रहा हूँ ना कि अगर आपका बैंकिंग इंडस्ट्री में आपका एक्सपीरियंस है तब भी अप्लाई ज़रूर करना। उसके अलावा आपकी वैकेंसीज की जो पोस्टिंग है आपको बता दूँ कि आपको स्टेट वाइज नहीं आपको अप्लाई करना, आप तो नॉर्मल अप्लाई करोगे, मगर आपकी पोस्टिंग कहाँ कहाँ हो सकती है उनके बारे में बता दूँ, है ना। ओके, तो यहाँ यहाँ आपकी वैकेंसीज देख सकते हो आप, ठीक है, ये हमारी टोटल वैकेंसीज हैं, ये आप देख सकते हो। डन, यहाँ पर आप किसी भी स्टेट पर आपकी जो है पोस्टिंग हो सकती है। डन, अब हम बात कर लेते हैं, डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं हम वैकेंसीज को। टोटल मैं आपको बताई थी 159 वैकेंसीज हैं, अनरिजर्व 68 हैं, अच्छी खासी वैकेंसीज हैं। ई डब्ल्यू एस की 15 है, ओ बी सी की 42 है, एस टी की 11 है, एस सी की 23 है। ये बात आपको ध्यान में रख लेना है। उसके बाद बात कर लेता हूँ जो इंपॉर्टेंट है फ़ीस के बारे में। जो जनरल कैटेगरी है उनकी फ़ीस होगी 600, ये मैं आपको बात बता सक-, बता रहा हूँ, और 100 होगी उनके लिए जो एस सी एस सी से बिलोंग करते हैं। डन, उनके अलावा हमको बात करें कि आपका जो एम्प्लॉयमेंट नेचर होगा, ये भी आपको बता दूं कि 5 साल का एक फिक्स टर्म होगा, उसके बाद उसे रिन्यू किया जा सकता है। आपकी परफॉर्मेंस को लेकर और बैंक की ऑप्शंस को लेकर आपको क्या किया जा सकता है, इससे रिन्यू किया जा सकता है। मगर अच्छी खासी मतलब वैकेंसीज हैं। और ये भी बता दूं सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या है कि आपका पर्सनल इंटरव्यू ही होगा। डन, आपका एक पर्सनल इंटरव्यू ही, ही होगा। डन, और एग्ज़ाम का होने के चांसेस नहीं है, सिर्फ पर्सनल इंटरव्यू होने के चांसेस हैं। डन, उसमें मतलब आपकी मेरिट लिस्ट जारी होगी, जैसे आपका इंटरव्यू लेंगे उसके बाद वो एनालाइज करके आपको बताएंगे, तो उसके मार्क्स आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद बात कर लेता हूँ कि आप कहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हो। मैं आपको बता, बता दिया है कि इस वेबसाइट पर जाकर आप अप्लाई कर पाओगे। डन, उसके बाद बात कर लेते हैं और कुछ उनके बारे में आपको बता दिया, पेमेंट के बारे में भी बता दिया। डन, ओके, सो ये थी आज की वैकेंसीज की न्यूज़ जिनके बारे में हमने बता दिया। और रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख सकते हो, आपकी कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी एज अ RECEIVABLE_MANAGER की। आपका रिस्क पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में काम होगा, पीपल मैनेजमेंट में काम होगा, प्रोसेस मैनेजमेंट में आपका काम होगा। ये बात आपको ध्यान में रख लेना है। सो थैंक यू। जाने से पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लें। ये थी आज की हम वैकेंसीज की न्यूज़ जो हमने आपको बताई है। अगर आप इंटरेस्टेड हो आप अप्लाई कर सकते हो। आपको इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है वो आपको नोटिफिकेशन पीडीएफ है, माफ़ करना, वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। GILLZ MENTOR e-learning platform से आप सर्च कर सकते हो, हमारा टेलीग्राम चैनल, वहाँ पर जाकर आप ले सकते हो। So thank you, thank you very much.